बिहार में दिखा है और देश में दिखेगा। अवलेश कुमार सिंह इस, इस, इस समय बलिया लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने के प्रयास में है जदयू से, और आप क्षेत्र दौड़ा में हैं। इस समय फेफना विधानसभा क्षेत्र में हैं हम। आइए बात करते हैं अवलेश कुमार सिंह जी से। अभी आपने एक नारा दिया है कि बिहार में दिखा है, अब देश में दिखेगा।
देश में दिखेगा।
क्या दिखेगा?
बिहार में दिखा, अब देश में दिखेगा। माननीय नीतीश जी हम लोगों जो नेता है, महागठबंधन के नेता है, जिसको देश की सम्मानित जनता स्वीकार करती है और कर रही है। भारतीय जनता पार्टी के अगर विपक्ष में देखा जाए तो महागठबंधन बन के अगर तैयार हो गया है। और माननीय हमारे नेता नीतीश जी अब बिहार में तो दिखाइए, पूरे देश में दिखेगा और एक देश में परिवर्तन होने जा रहा है।
क्या दिखेगा नेताजी?
देश में एक परिवर्तन की लहर दिखेगा, परिवर्तन की लहर दिखेगी। सरकार बदलने जा रही है 2024 में,
सरकार बदलने जा रही है, विकास दिखेगा।
विकास दिखेगा।
अवलेश कुमार जी, आप, आप पहले भारतीय जनता पार्टी में थे शायद, मैं मुझे यही पता है। उस समय कुछ और आप कहते थे, आप फिर अब जदयू की भाषा बोल रहे हैं।
तो ऐसा नहीं है, भारतीय जनता पार्टी में थे, भारतीय जनता पार्टी को हम लोगों ने, एनडीए के लोगों ने मिल करके भारतीय जनता पार्टी को इस मंजिल तक, उपलब्धि तक पहुंचाया था। आज भारतीय जनता पार्टी में एनडीए में कोई नहीं, एनडीए खत्म हो चुका, भारतीय जनता पार्टी का काम खत्म हो चुका है और खेला खत्म हो चुका है। जो लोग एनडीए को समर्थन दे करके अटल जी और आडवाणी जी के टाइम से भारतीय जनता पार्टी को आगे बढ़ाए और आज वो एनडीए समाप्त हो चुका है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि अब बिहार में दिखा, अब देश में दिखेगा और हमारे नेता के नेतृत्व में एक देश में परिवर्तन की लहर फैल चुकी है, जो 2024 बहुत समय बहुत करीब है। उसके नेतृत्व के तहत हम लोग पूरे संगठन में उत्तर प्रदेश में काम जोर तोड़ तरीके से कर रहे हैं।
आखिर आपके नेताजी को कमल की फूल छोड़कर लालटेन क्यों पकड़ना पड़ा?
देखिए लालटेन, अब ये बात कह रहे हैं आप, देखिए ऐसा है कि जब एनडीए ही टूट गया और आम लालटेन हो या डिबरी हो या गैस हो या पेट्रोमैक्स हो या बिजली हो, आम सम्मानित देश की जनता, प्रदेश की जनता जिसके साथ जो चाहती है, हमारे नीतीश जी को नेता मानती है। एक सौ छियासठ विधायकों ने सर्वसम्मति से उन्होंने इस्तीफा दिया, उसके बाद सर्वसम्मति से फिर मुख्यमंत्री बनाया। सत्रह साल से बिहार में राज्य चल रहा है, तो विपक्ष में या लालटेन या साइकिल सब एक साथ मिलीजुली है, ऐसा नहीं है, सारे लोग एक साथ हो गए हैं और एक देश में परिवर्तन होने जा रहा है।
तो क्या लग रहा है कि 2024 में आप जिस तरीके से आपका दावा है कि 2024 में हम बेहतर होंगे, अच्छे होंगे और बिहार में दिखा, अब देश में दिखेगा, उत्तर प्रदेश में एक बड़ा सीट है, 80 सीटें हैं उत्तर प्रदेश में, तो कुछ सीटों पर रहेंगे या फिर और भी जगह आगे बढ़ेंगे?
देखिए महागठबंधन यहाँ पूरी तरह से मैं आश्वस्त हूँ और हम लोग का गठबंधन इस विषय पे काम कर रहा है कि उत्तर प्रदेश में 80 सीटों में से बेहतर परिणाम महागठबंधन के पक्ष में आएगा। हाँ, भारतीय जनता पार्टी का लगभग सफाया के तौर पे ही रहेगा, लेकिन यूपी में जो है महागठबंधन की सीटें काफ़ी अच्छी निकलेंगी और देश में परिवर्तन होने जा रहा है।
नेताजी अपना बताइए, बलिया लोकसभा सीट क्या बोल रहा है?
देखिए, बलिया लोकसभा सीट की बलिया की जनता बहुत सम्मानित जनता है और माननीय चंद्रशेखर जी के नेतृत्व में देश में परिवर्तन हुआ रहा है। चंद्रशेखर जी एक समाजवादी नेता थे जो हमारे पार्टी लालटेन और तीर के निशान और मुलायम सिंह के साथ सहयोग करके इन लोगों को हमारे नेता चंद्रशेखर जी ने जो पूर्व कहा जाए तो स्वर्गीय चंद्रशेखर जी ने सबका ब्रह्मस्त्र उनके साथ रहा है। तो हमारा ये मिशन है कि बलिया लोकसभा में सम्मानित जनता चंद्रशेखर जी के आदर्शों को लेकर चलना और बलिया लोकसभा सीट पे फिर झंडा फहराना कि समाजवादियों का एक झंडा हो जाए, उसी मिशन के तहत मैं काम कर रहा हूँ। और मेरा नीतीश जी और मेरा नेता नेताजी जो है चंद्रशेखर जी के आदर्शों को बहुत मानते हैं, उस आदर्श को मुझे मान के लेके चलना होगा ताकि बलिया में भी एक विपक्ष की सरकार में आने के बाद हमारे बलिया जिला के विकास के लिए जो चंद्रशेखर जी के अधूरे काम है उसको मैं पूरा करके दिखाऊंगा।
अवलेश कुमार सिंह ने कहा कि चंद्रशेखर जी के जो अधूरे काम हैं मैं पूरा करूंगा, लोकसभा चुनाव लड़ूंगा और जनता के बीच रहूंगा। उन्होंने ये भी कहा कि आगामी लोकसभा सीट से उत्तर प्रदेश में बात करें तो अधिक सीटों पर जदयू चुनाव जीतेगी, इनका दावा है। और विकास के मुद्दों पर इन्होंने बात कहा कि जो सपना चंद्रशेखर जी का था उसे मैं पूरा करूंगा। फिर हम आपसे जुड़ेंगे, तब तक इतना ही। जुड़े रहे Ballia Aajkal से, देखते रहे Ballia Aajkal. मैं रोशन जायसवाल, मेरे साथ कैमरामैन राजू। नमस्कार।